नमस्कार दोस्तों, Aadiyogihealthcare पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं sujok therapy के बारे में। सु मीन्स हाथ, जोक मीन्स पैर। हाथ और पैरों पे ट्रीटमेंट देना ही sujok therapy कहलाता है, जिसे हम आजकल Acupressure भी के रूप में भी जानते हैं। आपने देखा होगा जब भी आप किसी थेरेपिस्ट के पास जाते हैं तो वो आपके हाथ पे प्रेशर देने लग जाता है। जब आप कहते हैं मुझे शोल्डर में दर्द है या लेग में दर्द है तो आपके हाथों पैरों पे देने लग जाएगा ट्रीटमेंट। तो आप भी सोचते हैं वो कर क्या रहा है। इस, इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि हाथों पे कौन-कौन से ऑर्गन आते हैं, कैसे आते हैं, कैसे वो बॉडी के रिफ्लेक्ट करते हैं। अब हमारे होता क्या, हमारे बॉडी का जो organs होते हैं सारे हाथों रिफ्लेक्ट करते हैं। तो हाथों पे उन, उन ऑर्गन के पर्टिकुलर पॉइंट को प्रेस करने से उस ऑर्गन पे आराम मिलने लग जाता है। अब मन में बहुत क्वेश्चन आ रहे होंगे कि ये कैसे काम करता है। जैसे कि मैं आपको ये बताना चाहिए, एक correspondence है, correspondence में सादृश्य है। जैसे माँ बाप का सादृश्य को ना बच्चा, अगर बच्चे को ठीक करना है तो माँ बाप को जाके कहें, बच्चे को आप कितना कुछ कर लो उनको ठीक नहीं कर सकते, माँ बाप को कहेंगे तो माँ बाप उनको ठीक कर देंगे। अगर माँ बाप को ठीक करना है तो बच्चों के कान पकड़ लो, माँ बाप ठीक हो जाएंगे। ठीक है। वैसे हमारे बॉडी का correspondence हमारा हाथ होता है। अब जैसे कि आपको मैं एक एग्जांपल से समझाना चाहूँगा। अब हम टीवी चलाते हैं, उसका रिमोट है, टीवी का correspondence को ना उसका रिमोट। वैसे ही हम अपना फ़ोन है, आजकल टाइम स्मार्ट, स्मार्ट वॉच हर किसी के पास है। फ़ोन को स्मार्ट वॉच से कनेक्ट कर देते हैं हम। कनेक्ट करने के बाद उस स्मार्ट वॉच से हम फ़ोन को भी उठा लेते हैं, फ़ोन काट भी देते हैं, मैसेज भी कर देते हैं, मैसेज पढ़ भी लेते हैं। तो फ़ोन का correspondence को ना स्मार्ट वॉच हुआ। अब मन में क्वेश्चन ये आएगा कि अगर हमारे इन correspondence मीन्स हमारे हाथ पे कुछ प्रॉब्लम आ जाए, कुछ दर्द हो जाए या फिर हाथ कट जाए, तो क्या हमारे ऑर्गन पे भी प्रभाव आएगा? नहीं जी, ऐसा नहीं है। जैसे अगर हमारे स्मार्ट वॉच में प्रॉब्लम आ जाती है तो वो या टूट जाती है या टीवी का रिमोट टूट गया तो उससे उस पर इफेक्ट आया, ना कि टीवी या फिर फ़ोन पे इफेक्ट आया। समझ में आया? लेकिन अगर उस ऑर्गन के उस पॉइंट पे पेन है तो ये आपका बताता है कि आपके ऑर्गन में कुछ प्रॉब्लम है। पेन हमेशा हमारी भलाई के लिए होता है, वो बताता है कि वहाँ पे कुछ प्रॉब्लम है तो हमें उसको ठीक करना होगा। आज की इस वीडियो में मैं आपको घर पे बैठे कैसे ट्रीटमेंट कर सकते हैं, हमारे हाथ पे कौन-कौन से ऑर्गन आते हैं, उनका एरिया कैसा है, कहाँ पे आता है, हाथ कहाँ पे, कौन से हाथ में कौन सा हाथ चेंज हो जाता है, लीवर कब कौन से हाथ पे कैसे आता है, इसके बारे में पूरा चर्चा करूंगा। तो बने रहिए वीडियो के अंत तक।
दोस्तों, हमारा जो हाथ है हमारे शरीर का सादृश्य है, जो कि correspondence कहते हैं। इसको मैं थोड़ा आपको समझाना चाहूँगा। हमारे शरीर में गर्दन होती है, दो हाथ होते हैं, दो पैर होते हैं। वैसे हमारे हाथ मतलब टोटल कितने हुए ये? पाँच हुए। तो हमारे हाथ में उंगली और अंगूठे मिला के कितने होते हैं? पाँच होते हैं। हमारी जो गर्दन है वो आगे झुक सकती है, पीछे जाती है इतनी, और साइड में जुड़ सकती है। वैसे हमारा अंगूठा है आगे झुक सकता है, साइड में और पीछे इतना, ज़्यादा पीछे नहीं, फोर्सली पूरा करोगे तो जा सकता है, अथवा इतना जाता है। अब हमारी चेस्ट उठी हुई है, वैसे ही यहाँ पर भी उठा हुआ एरिया है। हमारी नोज़ है, वैसे यहाँ पर भी नोज़ का एरिया आता है। हमारी जो हथेली है वो आगे की ओर झुक जाती है, पीछे की ओर नहीं जा सकती। वैसे हम आगे की ओर झुक सकते हैं, पीछे की ओर झुकने में हमें फोर्स लगाना पड़ जाता है। तो इससे देखा गया कि हमारा जो हाथ और हमारा शरीर एक ताल्लुक आता है, एक, एक मैच कर रहा है। जैसे हमारे हाथ में एरिया डिवाइड है, शोल्डर, एल्बो, रिस्ट, वैसे हाथ में डिवाइड है एक दो तीन, ठीक है। अब मैं इस चीज़ को आपको बोर्ड पे समझाता हूँ। ये मैंने राइट हैंड लिया है, आप चाहे राइट लिए लेफ्ट लिए, लेकिन कुछ organs होते हैं जो जैसे आप राइट में लोगे तो वो लेफ्ट में दूसरी तरफ चले जाएंगे। कुछ organs होते हैं जो एक दूसरे में चेंज कर जाते हैं, वो मैं आपको बताता रहूँगा। जैसे हमारे दो आँखें होती हैं, सबसे पहले हमारा माथा, माथे का एरिया ये आता है, ये ऊपर वाला इतना एरिया होता है ये माथे का। अब हमारी होती है आइज़, तो दोनों आइज़ का एरिया आएगा, यहाँ वाला ये एरिया है आइज़ का एरिया। अब है नोज़, नोज़ हमारी उठी हुई है। वैसे हमारे अंगूठे में, आप अपने अंगूठे में देखना एक पार्ट थोड़ा सा उभरा हुआ पार्ट है, ये उभरा हुआ पार्ट हमारा नोज़ है, तो इसको लेंगे हम नोज़। अब नोज़ के नीचे आता है हमारा माउथ, ठीक है ना। तो माउथ का एरिया आएगा नोज़ से थोड़ा सा नीचे, ये हो गया माउथ का एरिया। अब हमारे दोनों कान, दोनों कान हमारे आइज़ के बिल्कुल सीधे में पीछे चलते हैं, तो इस यहाँ पे भी आपके दोनों कान आइज़ के थोड़ा साइड में चलेंगे सीध में। अब है आपका गला, गला आपका कहाँ से स्टार्ट है? ये ठुड्डी से स्टार्ट होता है। तो ये जो एरिया है यहाँ तक तो हो गया आपके, ये ठुड्डी तक एरिया आ गया, ठीक है ना। अब ये नीचे वाला जो बच गया ये आपका गला हो गया। देखिए डिवाइड इतनी ही है हमारे, एक दो में है और अंगूठे में दो ही लेन लाइन बनी हुई है बीच में, तो ये हो गया आपका गला, जिसे हम थ्रोट्स कह, कहते हैं, ठीक है। अब उसके बाद है आपके लंग्स। लंग्स हमारे उभरे हैं, उठे हुए रहते हैं, ठीक है ना। तो हमारे हाथ के अंदर भी ये एरिया है जो ये देखिए, शायद मैं आपको दिखा पा रहा हूँ सही, ये एरिया उठा हुआ होता है। देखिए बिल्कुल सेम मैच हो रहा हमारा हथेली हो रहा हमारा ये चेस्ट उभरा हुआ है ये दोनों, तो ये लंग्स का एरिया आ जाएगा। तो उभरा हुआ पार्ट कहाँ आएगा, ये जैसे लेंगे तो यहाँ पे आएगा उभरा हुआ पार्ट। ये हो गया अपना लंग्स का एरिया। अब उसके बाद है हमारा हार्ट। हार्ट हमारा थोड़ा टिल है, थोड़ा झुका हुआ है लेफ्ट साइड में, ठीक है। तो हमारा यहाँ पे आ जाएगा हार्ट का एरिया। दोस्तों मेरी ड्राइंग थोड़ी कुछ ज़्यादा ही अच्छी है तो इसको <laughs> नज़रअंदाज कर देना। ये हो गया हमारा लंग्स का एरिया, ये हो गया हमारा हार्ट का एरिया। अब इसके बाद है ये डायफ्राम। डायफ्राम लंग्स के नीचे आता है, तो यहाँ वाला एरिया हो गया, ये डायफ्राम हो गया। अब ये जो हमारा है नीचे, यहाँ पे स्टमक एरिया आता है, यहाँ से हम बनाएंगे अब स्टमक। ये स्टमक का एरिया हो गया। अब स्टमक के बाद स्टमक से आगे आता है डुओडेनम, ठीक है। अब ये वाला एरिया यहाँ वाला डुओडेनम का हो गया। अब स्टमक से आगे स्मॉल इंटेस्टाइन जुड़ी होती है, तो ये सारा स्टमक के आगे स्मॉल इंटेस्टाइन का एरिया हो जाएगा। अब उसके बाद है आगे जुड़ होती है आपकी लार्ज इंटेस्टाइन, जो कि अपेंडिक्स के पास होती है। अब अपेंडिक्स के लिए आपको समझने की ज़रूरत है। अब तक ये सेम चल रहा है, बस एक हार्ट है। अगर आप राइट हैंड में ले रहे हैं तो आपका हार्ट इस तरफ जाएगा, लेफ्ट, अ, स्मॉल फिंगर की तरफ जाएगा। अगर लेफ्ट साइड में ले रहे हैं तो आपका इंडेक्स फिंगर की तरफ हार्ट चला जाएगा। याद रखना, इस हाथ दे रहे हो तो आपका लेफ्ट साइड, राइट साइड में दे रहे हैं, लेफ्ट साइड में दे रहे हैं तो आपका इंडेक्स फिंगर की तरफ हार्ट, हार्ट चला जाएगा। अब आपका यहाँ पे आता है अपेंडिक्स का एरिया। अपेंडिक्स का एरिया आपका आता कहाँ है? अगर आप राइट हैंड ले रहे हैं तो राइट हैंड में अपेंडिक्स का एरिया फिंगरों के बीच में यहाँ पे एक हड्डी होगी, दोनों फिंगर के बीच में उठी सी यहाँ पे हड्डी होगी, यहाँ पे आएगा। राइट साइड में, राइट हैंड में इस तरफ आएगा इंडेक्स फिंगर की तरफ, और लेफ्ट साइड में अपेंडिक्स चेंज हो जाएगा। ये आपका जाएगा स्मॉल फिंगर और रिंग फिंगर के बीच में यहाँ हड्डी है, उठी सी यहाँ पे आ जाएगा। इस चीज़ में ध्यान देना, अगर आप राइट लेफ्ट साइड में यहाँ दे दोगे तो ये ट्रीटमेंट नहीं हो पाएगा, यहाँ पे आराम नहीं मिलेगा अपेंडिक्स में। अगर आराम देना तो इस साइड लेना है। और सबसे पहले हम राइट हैंड ही यूज़ करते हैं, फिर उसके बाद लेफ्ट हैंड पे ट्रीटमेंट देते हैं, प्राइमरी और सेकेंडरी पे। तो आपका ये मैंने ले रखा है अपना राइट हैंड, तो यहाँ पे आएगा। मैंने अभी बताया राइट हैंड में इंडेक्स फिंगर में आता है अपेंडिक्स, यहाँ पे ये अपेंडिक्स का एरिया है। अब अपेंडिक्स से आगे लार्ज इंटेस्टाइन है, ये सारे लार्ज इंटेस्टाइन है।
सिग्मोइड कॉलम आ जाएगा। अब अब ये नीचे जाएगा। ये जो एनस आएगा यहाँ पे रेक्टम, ये रेक्टम आएगा जो, ये रेक्टम इंड, ये रिंग फिंगर और मिडल फिंगर के बीच में आएगा, ये दोनों में सेम रहेगा। रिंग फिंगर और मिडल फिंगर के बीच में रेक्टम आएगा। अब आपका लीवर का एरिया, लीवर क्या होता है, लीवर राइट साइड से थोड़ा उठता है, मतलब इस साइड ज़्यादा होता है, लेफ्ट साइड में छोट कम होता है, तो पूरे कवर करता है। तो आपको लेना क्या है, अगर राइट हैंड ले रहे हैं तो अंगूठे की तरफ से आपको लीवर उठाना है यहाँ से, ये आपका लीवर का एरिया आ गया। अगर आप राइट साइड में ले रहे हैं तो आपको ऐसे लेना, और अगर लेफ्ट साइड में आप ले रहे हैं, आपका लेफ्ट साइड में है तो आपका लीवर लेफ्ट साइड में इस तरफ आ जाएगा, स्मॉल फिंगर की तरफ। देखिए राइट साइड में अंगूठे की तरफ और लेफ्ट साइड में स्मॉल फिंगर की तरफ। याद रखना, अगर आपने गलत कर दिया इस साइड, अगर सोचे कि अंगूठा इस तरफ और इस तरफ इस तरफ बना दिया तो गलत हो जाएगा। लेफ्ट साइड में स्मॉल फिंगर की तरफ लीवर उठाना है और राइट साइड में इंडेक्स फिंगर की तरफ से लीवर लेफ्ट साइड लेके जाना है, ठीक। अब उसके बाद आपका स्प्लीन, स्प्लीन किस साइड आपका लेफ्ट साइड में है। लेफ्ट साइड में किस तरफ है, लेफ्ट लेग की तरफ है। तो लेफ्ट लेग क्या है, ये ये दो आपकी लेग है, तो लेफ्ट लेग के यहाँ पे आपका स्प्लीन आएगा, ये स्प्लीन का एरिया हो गया आपका। पेनक्रियाज, पेनक्रियाज एक लंबी सी होती है, तो पेनक्रियाज आपका यहाँ पे एक लंबा सा लिटा देंगे ऐसे, ये पेनक्रियाज हो गया, ये स्प्लीन हो गया, ठीक। अब आपके दो हाथ हैं, ठीक, दो हाथ हैं। अब इन पे ज्वाइंट कितने हैं, एक दो तीन, शोल्डर ज्वाइंट, एल्बो ज्वाइंट और रिस्ट ज्वाइंट। तो अब आपके जो हाथ हैं, दो पैरों के, दो पैर बीच में, हाथ साइड में ऐसे है ना, तो ये आपके हैंड बनेंगे दोनों साइड में। ये हैंड है, ये हाथ हो गया आपके, और दो लेग, ये दो लेग हो गए। अब आप राइट साइड में ट्रीटमेंट दे रहे हैं, राइट हैंड में ट्रीटमेंट दे रहे हैं, तो राइट हैंड होगा आपका ये वाला। अगर आप लेफ्ट साइड में राइट हैंड का ट्रीटमेंट देना है तो आपको देना पड़ेगा स्मॉल फिंगर पे ट्रीटमेंट। याद रखना, अगर राइट, किसी के राइट हैंड में दर्द है, आपको ट्रीटमेंट राइट हैंड में दे रहा है, तो आप यहाँ दोगे, और आप सोच रहे हैं मैं लेफ्ट पे भी दूँ, तो लेफ्ट भी आपको यहाँ देना है, ना कि यहाँ दोगे, यहाँ दोगे, ठीक। अब ये तीन ज्वाइंट हो गए, ये शोल्डर ज्वाइंट हो गया, ये एल्बो ज्वाइंट हो गया, ये नी ज्वाइंट, ये इस रिस्ट ज्वाइंट हो गया। अब पैर में भी तीन ज्वाइंट हो जाते हैं, ठीक। अब किसी के ऊपर दर्द हो रहा हो, ये हो गया नी जॉइंट या हो गया आपका फिट जॉइंट, और किसी के अगर ऊपर कूल्हे के पास दर्द हो रहा है जॉइंट में, तो उसका ट्रीटमेंट आप यहाँ दोगे। ठीक। अब जैसे आगे आए वैसे पीछे भी है। हमारा शरीर आगे से गोरा होता है, पीछे से काला होता है। वैसे हमारा हाथ आगे से गोरा है और पीछे से काला है। ठीक। अब किसी को बैक में पेन है तो बैक में ट्रीटमेंट चलता है आपके पीछे। पीछे कैसे चलेंगे देखिए, हमारा ये एरिया आता सर्वाइकल का एरिया, ठीक है, ये हो गया ब्रेन पीछे वाला, तो यहाँ वाला हो गया सिंपल ये ब्रेन वाला एरिया। अब आ गया सर्वाइकल, सात सर्वाइकल एरिया, तो हमारे जो अंगूठे के यहाँ तक नीचे तक ये वाला सारा ब्रेन है, ये ब्रेन एरिया, ये वाला ये ब्रेन एरिया है, उसमें थोड़ा गलत हो गया था, ये ब्रेन एरिया है। अब सर्वाइकल का है, सर्वाइकल हमारे सात वर्टिब्रा होते हैं, तो ये यहाँ पे ये सारा ये सर्वाइकल एरिया है, तो यहाँ तक ये सारा सारा सर्वाइकल एरिया आ जाएगा। ठीक। अब सर्वाइकल के बाद है आपका थोरेक्स एरिया, बैक। अब ये कहाँ से स्टार्ट होगा, ये लेना है। अब यहाँ पे ख़त्म करने के बाद आपको पीछे से स्टार्ट करना है। ये दोनों उंगलियां ये बीच में से ये करेंगे तो यहाँ पे जो एक ध्यान से देना टेंडन आएंगे दो, फिर दो हड्डियाँ आएंगे, उनके बीच से जो एरिया स्टार्ट हो रहा है ये वाला एरिया, ये आपका थोरेक्स और कोसिक्स लंबर एरिया में जाएगा। तो ये दो उंगलियां हैं, इनके बीच में से लेंगे हम पूरा, ये हथेली यहाँ तक होती है तो यहाँ तक का इसमें आएगा आपका थोरेक्स, तो थोरेक्स का यहाँ तक ले लीजिए। फिर आपका लंबर, लंबर का यहाँ ले लीजिए, ये आपका यहाँ कोसिक्स सेक्रल एरिया आ जाएगा। ठीक। अब किसी को बैक पेन हो रहा हो, बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा हो, तो आप यहाँ पे प्रेशर दीजिए, उसको रिलीफ मिलने लग जाएगा, उसको आराम मिलेगा। ठीक है। अब अब जैसे कि मैं इसमें बताया था मैंने नी एरिया, ये नी एरिया है, ये बताया था आपको किसी के नी में दर्द हो रहा। अब नी पीछे में भी तो पेन होता है, तो ये पीछे वाला एरिया ये वाला आएगा, पीछे जो चलेंगे यहाँ पे ट्रीटमेंट चलेगा सभी का। ठीक है। अब मैं आपको थोड़ा ट्रीटमेंट सिखाता हूँ कैसे करना है।
जैसा कि कोई कहे कि मुझे बैक में पेन हो रहा है, कहाँ पे, पहले उससे पूछो कहाँ दर्द हो रहा है, क्यों बैक तो हमारी पूरी हो गई। अगर वो कहे कि मुझे सर्वाइकल में दर्द हो रहा है, सभी यहाँ गर्दन में दर्द हो रहा है, तो पहले राइट हैंड, राइट हैंड में उसका चेक करना है अंगूठे में। ये जो एरिया है, ये जो मैंने अभी आपको बताया था सर्वाइकल का एरिया सारा, ये सर्वाइकल एरिया है। यहाँ पे आपको सात वर्टिब्रा डिवाइड करनी है, सभी में सेम गैप होगा, ऐसा नहीं कि एक में ज़्यादा एक कम। तो अब उन पे आप कोई भी प्रोब तो आपके पास हो तो अच्छी बात है, प्रोब नहीं हो तो पेन कुछ भी थोड़ा सा बारीक लेके, ज़्यादा नहीं थोड़ा सा प्रेशर दीजिए, प्रेशर दे दे के वहाँ पे चेक करना किस एरिया में उसको पेन है। जिस एरिया में पेन है मतलब कि उसको सर्वाइकल में वहाँ दर्द है, तो आपको करना क्या है, या तो आप उसमें प्रेशर दे दीजिए जिसे Acupressure कहते हैं, या वहाँ पे एक मेथी लीजिए, एक टेप लीजिए, उसको वहाँ लगा दीजिए, उसको दबाते रहिए, उसको वहाँ रिलीफ मिलने लग जाएगा। ठीक है, ये हो गया सर्वाइकल की बात। अगर कोई कहे मुझे लेग में पेन है, उससे पूछो कहाँ दर्द है, वो कहे मुझे राइट लेग में दर्द है। अब पूछो राइट लेग में कहाँ दर्द है, तो वो कह दे कि एक्यूरेट नी में पेन हो रहा है मुझे। अब राइट नी में, राइट नी कौन से, राइट हैंड ले रहे हैं, राइट हैंड ये है तो राइट नी आपका ये था, ठीक है, आप ऐसे घुमा दिया तो नी चेंज हो जाएगा, तो राइट हैंड ये है तो नी ये है, तो इस एरिए पे, इस एरिए पे आपको मेथी पट्टी बांध दीजिए या उसको प्रेशर दीजिए, उसको प्रेशर दीजिए, उसको रिलीफ मिलने लग जाएगा। अगर वो कहे मुझे लेफ्ट एरिया, लेफ्ट नी में दर्द हो रहा है, तो लेफ्ट नी में आपका राइट हैंड में ये वाला लेफ्ट नी है, ये वाला लेफ्ट नी है, ये आपको इस पे प्रेशर देना है। कैसे, ऐसे प्रेशर देते हैं, ऐसे ये प्रेशर दीजिए, या फिर मेथी स्ट्रिप लीजिए वो बांध दीजिए। ये बांधना है आपको राइट साइड में, और लेफ्ट साइड में, लेफ्ट साइड में लेफ्ट नी के लिए आपको दूसरी तरफ जाना होगा, इस पे नहीं लगेगा, फिर इस पे जाना होगा, ठीक है ना, ऐसे करना है। अगर कोई कहे मुझे शोल्डर में पेन है, शोल्डर में भाई हाथ ऊपर नहीं हो रहा, कौन सा, राइट साइड का या लेफ्ट साइड का, कोई सा भी लीजिए। अगर उसका, चलो लेफ्ट साइड का लेते हैं हम, लेफ्ट साइड का उसका हाथ ऊपर नहीं हो रहा, अब लेफ्ट साइड का हमें ट्रीटमेंट लेफ्ट साइड में देंगे, जल्दी आराम होगा। राइट साइड का ट्रीटमेंट राइट साइड में देंगे। तो अब लेफ्ट साइड का शोल्डर का एरिया आता है ये वाला, ये वा, लेफ्ट साइड में शोल्डर ये वाला, ये हाथ में इंडेक्स फिंगर में ऊपर वाला जॉइंट, ये होता है शोल्डर। और राइट साइड में स्मॉल फिंगर, स्मॉल फिंगर में लेफ्ट ये राइट में ये आएगा आपका शोल्डर। तो ये होगा आपका शोल्डर जॉइंट, ये होगा आपका शोल्डर जॉइंट, ठीक। तो इन दोनों पर करना क्या, कुछ नहीं, आपको यहाँ प्रेशर देना है या फिर मेथी पट्टी बांध दीजिए और उन्हें उसे कहना कि हाथ थोड़ा थोड़ा हिलाए, उसको तभी रिलीफ मिलने लग जाएगा। अगर किसी को हेडेक हो रहा है, सिर में हद से ज़्यादा दर्द हो रहा है, भाई उसका रिलीफ नहीं हो रहा, कुछ पॉइंट्स होते हैं जो वीडियो में बनाए गए बताए गए हैं, वो देख लीजिए, उससे जल्दी रिलीफ मिलेगा। अगर वो पॉइंट आपको नहीं पता चल रहे तो आपने करना क्या है, राइट थंब पे माथा कहाँ है हमारे यहाँ है, दर्द कहाँ है, यहाँ पे दर्द है, ठीक है। तो राइट थंब पे जो ये एरिया मैंने बताया था, माथे का एरिया, ये हेड का एरिया है, इस एरिया पे आपको प्रेशर देना है, ऐसे दम जोर से नहीं लगाना प्रेशर, आराम आराम से दबाते रहना, उसको रिलीफ मिलेगा, उसको आराम मिलेगा, ठीक है। और कुछ पॉइंट होते हैं जो कि हेड पे आते हैं, वो भी आपको प्रेस करने होंगे। अगर कोई कहे कि गला ख़राब हो गया, खराश हो रही है, तो गले का एरिया क्या है, ये वाला एरिया अभी मैंने आपको बताया गले का एरिया कहाँ आता है, ठुड्डी से नीचे। ठुड्डी कहाँ रही थी हमारी, यहाँ पे ये जॉइंट है, ये जॉइंट से नीचे, तो ये सारा था हमारा गले का एरिया। तो ये यहाँ पर करना क्या है, ब्लैक कलर लगा दीजिए आप, बस सिंपल एक यहाँ ब्लैक कलर लगा दीजिए दोनों थंब पे, उसमें आराम मिलने लग जाएगा, ठीक। अगर अब कोई कहता है कि कान में दर्द हो रहा है, ठीक है, टिनिटस की प्रॉब्लम हो गई, कान में दर्द हो गया, एडवांस ट्रीटमेंट अलग है, कई कई बार बेसिक ट्रीटमेंट में ही आराम मिल जाता है, सिर्फ बेसिक ट्रीटमेंट में, एडवांस तक की जाने की जरूरत भी नहीं मिलती। अब बेसिक में करना क्या है, कान हमारे कहाँ बताए थे मैंने आपको, आइज़ के बिल्कुल सीध में आते हैं, तो ये बिल्कुल सीध में हो गए आपके कान। यहाँ पे दोनों साइड में करना क्या है, ये दोनों साइड में यहाँ पे आपको मेथी का एक एक दाना यहाँ रखना है और उस पर प्रेशर दे दीजिए, बस प्रेशर देते रहिए। कितने दिन लगाना है, ये लगाना आपका 10-15 दिन में, उसमें काफ़ी रिलीफ मिलने लग जाएगा। लगाना और प्रेशर देते रहिए, सिंपल प्रेशर देते रहिए, ठीक। अगर कोई कहे कि मेरे उंगलियों में दर्द है, अब आप सोचते हो कि वही इसके अंदर तो उंगलियों का एरिया नहीं आ रहा और नहीं पैर का एरिया आ रहा। अगर हम इसके ऊपर गौर से ध्यान देंगे तो यहाँ पे भी छोटे-छोटे से उठा एरिया है, ठीक है ना, ये उठे हुए एरिया होते हैं उंगली का, यहाँ से हमारे पैर का एरिया स्टार्ट हो जाता है और हाथ की उंगली का एरिया स्टार्ट हो जाता है, ठीक। यहाँ पे अपने अनुसार यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा समझाता हूँ, जैसे कि ये समझिए ये है हाथ, ठीक है ना, मैं लगाता हूँ ये है आपका है हाथ है, हाथ वाला एरिया ले रहा हूँ। तो यहाँ पे जो एरिया आया ये इतने एरिया को आपको इसको फिर से हाथ में कन्वर्ट कर देना है, ठीक है ना। राइट साइड में है तो राइट अंगूठा इस तरफ आ जाएगा, अगर लेफ्ट साइड में है तो राइट अंगूठा इस तरफ आ जाएगा, स्मॉल फिंगर की तरफ। कंफ्यूजन क्रिएट नहीं करना है। ये हाथ है तो आपका इस तरफ चला जाएगा अंगूठा, ये हाथ है तो आपका अंगूठा फिर इस तरफ चला जाएगा। तो करना क्या है, ये मेरा राइट हैंड है, राइट हैंड मैंने ऐसे ले रखा है, तो इसका अंगूठा यहाँ हो गया, ये एक उंगली होगी, ऐसे बना लीजिए, ठीक है। अब पैर का, अब ये ले लिया मैंने पैर का एरिया, ठीक है। और पैर के एरिया के लिए आपको करना क्या है, इसमें भी वैसे डिवाइड कर दीजिए। पैर जैसे बन रहा है आपका, ये पैर हो गया आपका, इस पे यहाँ ट्रीटमेंट चलेगा। अब यहाँ पे भी आपका पर्टिकुलर, अगर आप बिल्कुल बारीकी से करोगे तो आपका और ज़्यादा असर मिलेगा। अगर नहीं समझ में आ रहा कि भाई मुझे मिल नहीं रहा, तो कुछ नहीं करना, आप यहाँ पे एक चना या राजमा लगा दीजिए और प्रेशर दे दीजिए, या फिर चना राजमा नहीं है तो मेथी लगा दीजिए, दस बारह मेथी लेके दाने टेप पे चिपका के यहाँ लगा दीजिए, प्रेशर दे दीजिए, आपको रिलीफ मिलने लग जाएगा। तो ये आ गया पैर का एरिया। तो ऐसे डिवाइड करना है। अब किसी के सर्वाइकल बताया, कमर का बता दिया। अब किसी को शुगर की प्रॉब्लम है, ठीक है ना, शुगर का बता रहा हूँ, शुगर की किसी को प्रॉब्लम हो तो शुगर रिलेटेड किससे होता है, पेनक्रिया से रिलेटेड होता है। मैंने अभी बताया था ये है पेनक्रियाज एरिया, ये लिख रखा है यहाँ पे, ठीक है ना, ये वाला पेनक्रियाज एरिया, यहाँ वाला, ये वाला पेनक्रियाज एरिया। अब यहाँ पे वो प्रेशर देता रहे, डेली डेली प्रेशर देता रहे, तो उसके शुगर में अगर अभी स्टार्ट हुई है शुगर, अगर शुगर को स्टार्ट ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, एक महीना, दो महीना, तीन महीना, तो उसको तभी रिजल्ट मिलने लग जाएगा। अगर काफ़ी लंबे टाइम से है तो थोड़ा टाइम लेगा, अगर अभी स्टार्ट हुई है शुगर कुछ टाइम से तो उसको रिलीफ मिलने लग जाएगा, ठीक है। आपको एक और चीज़ बताता हूँ, काफ़ी लोग कहते हैं कि जब सुबह उठते हैं वो तंबाकू खाते हैं, ठीक है, तंबाकू खाने या कुछ भी खाने के बाद वो फ्रेश होने जाते हैं, फिर उनको प्रेशर आता है। अभी मैंने आपको लार्ज इंटेस्टाइन का एरिया बताया, ये एरिया लार्ज इंटेस्टाइन का है, ये एरिया लार्ज इंटेस्टाइन का है, ठीक है। और करते क्या है, वो कुछ खाएंगे, वो ऐसे रगड़ते हैं, रगड़ते हैं ना, ऐसे रगड़ते हैं ना, तो स्टूल हमारा यहाँ तो होता नहीं, स्टूल हमारा यहीं होता है, तो वो यहाँ ऐसे प्रेशर देते हैं तो उनको वहाँ से प्रेशर क्रिएट होने लग जाता है पेट के अंदर, और इन जाने अनजाने में Acupressure में ये दबाने लग जाते हैं लार्ज इंटेस्टाइन के, जिससे कि उन्हें प्रेशर क्रिएट होने लग जाता है, फिर उन्हें फ्रेश होने की आदत बन जाती है धीरे धीरे करके। अगर किसी को कॉन्स्टिपेशन हो रहा, पेट साफ नहीं हो रहा, सुबह उठ के पानी पीजिए गर्म पानी पीने के बाद इस एरिए को, लार्ज इंटेस्टाइन वाले एरिए को रब हो गया ये, इस एरिया को आपको थोड़ा थोड़ा प्रेशर देना है। इस पर जब प्रेशर दोगे तो आपको फ्रेश होने की एकदम अंदर से फीलिंग आएगी, मुझे फ्रेश होना है, और आप फ्रेश होने चले जाओगे। अब रह गया एडी का। एडी में पेन होता है, ठीक है, यहाँ पे मैं बताना भूल गया। अब एडी का दर्द होता है, एडी का एरिया ये जो नेल्स के जो यहाँ पे एरिया आएगा, पीछे से देखेंगे ये सारा एडी का एरिया आ जाता है, ये सारा एडी का एरिया आ जाता है। तो यहाँ पे आपको या तो प्रेशर दीजिए या यहाँ पे आप मेथी बांध दीजिए, जब भी उसको रिलीफ मिलने लग जाएगा धीरे धीरे। और एडी का मैंने पहले एक वीडियो में बता रखा है, एडी के चारों तरफ अगर किसी का पैर मुड़ जाता है, पैर मुड़ते के साथ तभी यहाँ पे आप मेथी बांध दीजिए और उसके लोकल पॉइंट को सीडेट कर दीजिए मैग्नेट से। मैं पिछली वीडियो में बता चुका हूँ, आप वो देख लीजिए। यहाँ पे लगाते के साथ ही उसको पाँच सात घंटे में रिलीफ मिलने लग जाएगा, ठीक है। अगर दोस्तों आपको यह मेरी जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए। अगर मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद।